Hello everyone, welcome on my channel. इस वीडियो में हम छह सौ इक्यावन से लेके 660 तक के idioms and phrases करेंगे और ये इस सीरीज का छियासठवां वीडियो है और इससे पहले मैंने पैंसठ वीडियो डाले हैं जिसमें हमने 650 idioms and phrases को कवर किया है। और अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके सीरियल वाइज उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो बिना देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और छह सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं, टू स्प्लिट हेयर्स। तो इसका मतलब होता है टू फाइंड फॉल्ट विथ, यानी कि किसी भी चीज में गलती निकालना। और हिंदी में एक मुहावरा आपने सुना होगा, बाल की खाल निकालना, तो यही है स्प्लिट हेयर्स। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he is in the habit of splitting hairs in everything, यानी कि वो बंदे की आदत है कि वो किसी भी चीज में जो है गलती निकालता ही है। कितना भी अच्छा काम आप कर लीजिए वो उसमें गलती ढूंढ के निकाल ही देगा। और एक कोट है इसमें, इसको देखिए, the fault finder will find fault even in paradise, यानी कि जो गलती निकालने वाले आदमी होते हैं वो स्वर्ग में भी गलती निकाल देंगे। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं, उनका कोई इलाज नहीं है। अगला हम देखते हैं टू टीयर वंस हेयर। इसका मतलब होता है टू मैनिफेस्ट एक्सट्रीम ग्रीफ और एंगर, यानी कि गहरा दुख या क्रोध प्रदर्शित करना, बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, she tore her hair at his sarcastic remarks on her dress, यानी कि किसी बंदे ने जो है इनके ड्रेस पे थोड़ा सा अभद्र टिप्पणी कर दिया था, जिसकी वजह से मैडम जो है काफी गुस्सा हो गई। और ये जो है गुस्से में उसको बोल रही हैं कि तुझे अकल नहीं है क्या। और ये कौन है आप सभी जानते होंगे, ये है उर्फी जावेद। सोशल मीडिया पे जो है ये काफी ज्यादा फेमस है और ये हमेशा अपने ड्रेस को लेके कंट्रोवर्सी में रहती हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं विदाउट टर्निंग ए हेयर। इसका मतलब होता है रिमेनिंग काम, यानी कि शांत रह के। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he put out the fire without turning a hair, यानी कि ये जो बंदा है देखिए बिल्कुल शांत होके और इस सिलेंडर में जो आग लगा है उसको इसने बुझा दिया। और जब भी जो है सिलेंडर में आग लगता है तो हमें पैनिक नहीं मचाना है, वहां पे काम रह के बिल्कुल शांत रह के उसे हमें बुझाना है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं हेल एंड हर्टी। इसका मतलब होता है वेरी हेल्दी, यानी कि बहुत स्वस्थ या आप कह सकते हैं हट्टा कट्टा। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, the beggar is hale and hearty, यानी कि ये जो भिखारी है ये काफी हट्टा कट्टा है और इसे भीख नहीं मांगना चाहिए क्योंकि ये कमा कर खा सकता है, पर फिर भी जो है ये भीख मांग रहा है। तो ऐसे को हमें भीख नहीं देना चाहिए जो हट्टा कट्टा है, जो कमा सकता है। हाँ, ऐसे लोगों को जरूर देना चाहिए जो अपाहिज हैं, जो कमा नहीं सकते हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं हैमर एंड टोंग्स। इसका मतलब होता है with great noise and vigour, यानी कि पूरे जोर शोर के साथ, खूब हो हल्ला करके। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, the victory of the party was celebrated hammer and tongs, यानी कि पार्टी ने जो है वो इलेक्शन जीत लिया है और वो पूरे जोर शोर के साथ इसका सेलिब्रेशन कर रहे हैं और खूब हो हल्ला कर रहे हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं।
अगला हम देखते हैं to rule with a heavy hand. इसका मतलब होता है टू रूल सीवियरली, यानी कि सख्ती से शासन करना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Aurangzeb ruled with a heavy hand, यानी कि औरंगजेब जो राजा था वो काफी सख्ती से शासन करता था। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं विथ ए हाई हैंड। इसका मतलब होता है इन एन एरोगेंट मैनर और डिक्टोरियन मैनर, यानी कि तानाशाही तरीके से। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, she runs her industry with a high hand, यानी कि ये जो लड़की है ये अपने इंडस्ट्री को चलाती है तानाशाही तरीके से, और जो भी ये डिसीजन लेती है वो फाइनल डिसीजन होता है, चाहे वो वर्कर्स के फेवर में हो या उसके अगेंस्ट में हो। और ये जो सीन है लाडला मूवी का है, आपने देखा होगा, जिसमें श्रीदेवी जो है वो मालकिन रहती है एक इंडस्ट्रीज की और ये काफी ज्यादा तानाशाह रहती है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to hand in one's cheeks. इसका मतलब होता है टू डाई, यानी कि मर जाना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, his elder brother handed in cheeks in an accident, यानी कि उसका जो बड़ा भाई था वो एक्सीडेंट में मर गया। यहाँ एक्सीडेंट हुआ था, देखिए बहुत ही बुरी तरह हुआ था और इसमें उसका भाई जो है वो मर गया। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to fly off the handle. इसका मतलब होता है टू बिकम वेरी एगिटेटेड और एंग्री, यानी कि बहुत ही ज्यादा गुस्सा होना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, when he teased her she flew off the handle, यानी कि एक लड़के ने जो है इस लड़की को छेड़ दिया था और ये जो है काफी ज्यादा गुस्सा हो गई और उसको बोली कि अगली बार अगर तुमने मुझे छेड़ा तो मार हैंडल के तुम्हारा मैं हालत खराब कर दूंगी। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to hang by a thread और ए हेयर। इसका मतलब होता है to be in a delicate state, यानी कि काफी नाजुक स्थिति में होना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, the old lady is hanging by a thread और ए हेयर, यानी कि ये जो बूढ़ी औरत है ये काफी नाजुक स्थिति में है, कभी भी इनका डेथ हो सकता है क्योंकि काफी उम्र जो है इनका हो गया है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने 10 IDIOMS AND PHRASES किए एंड आई होप कि आपको समझ में आ गए होंगे और आपको याद भी हो गए होंगे। और ये जो सीरीज है वो कंटिन्यू रहेगी जब तक हम जो ये बुक है mirror of idioms and phrases उसको खत्म नहीं कर लेते हैं। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please like share and subscribe to my channel. Thank you.